नमस्कार दोस्तों, मैं सिल्टू बेरा आप सभी को स्वागत करता हूं your Medlife channel में। दोस्तों, आज हम आपसे जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो है Cozime syrup. तो दोस्तों, Cozime syrup क्या होता है, उसमें कौन-कौन सा मॉलिक्यूल दिया गया है, उसका डोजेस क्या होता है, उसका side effect क्या होता है, उसको किस-किस बीमारी में आप यूज़ कर सकते हैं, सब कुछ हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों एक बात ज़रूर बोलेंगे कि किसी भी मेडिसिन को लेने से पहले अपना डॉक्टर का सलाह ज़रूर ले लीजिएगा, क्योंकि आपका डॉक्टर आपको सही गाइडेंस दे पाएगा। तो दोस्तों पूरा वीडियो में ज़रूर बने रहिएगा, क्योंकि मेडिसिन के मामले में आधा अधूरा ज्ञान आपके जान के लिए हानिकारक हो सकता है। तो दोस्तों अभी जो सिरप मेरे हाथ में है इसका नाम है Cozime syrup. इसमें आपका है fungal Diastase और पेप्सिन। तो ये जो दो मॉलिक्यूल है fungal Diastase और पेप्सिन, ये काम कैसे करता है? दोस्तों fungal Diastase ये हमारे जो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट होता है उसको तोड़ के ये सिंपल कार्बोहाइड्रेट में कन्वर्ट कर देता है, और जो पेप्सिन है ये प्रोटीन को ये तोड़ देता है। तो यही सिंपल जो प्रोसेस है इनका काम करने का, जो सिंपल भाषा में हम आपको बोले तो ये इसका काम करने का तरीका है। तो इसको हम लोग किस किस बीमारी में यूज़ कर सकते हैं? अगर आपको खाना ठीक से पच नहीं रहा है, हजम नहीं हो रहा है, पेट में गैस बन रहा है, लैट्रिन ठीक से साफ नहीं हो रहा है, या फिर आपको अगर एसिडिटी जैसा लग रहा है, भूख उतना नहीं लग रहा है, खाना हजम नहीं हो रहा है, तो ये सब केसेस में आप इस सिरप को यूज़ कर सकते हैं। और इसका जो डोजेस वगैरह है तो ये डोज है मेनली दस एम एल करके दिन में दो बार, सुबह शाम खाने के बाद। यही इसका नॉर्मल डोज है और वैसे तो इसका side effect कुछ भी नहीं है। तो ये मेडिसिन आपको मैक्सिमम मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा इसी नाम से, कोजाइम नाम से। अगर कोजाइम नाम से अगर ये मेडिसिन आपको नहीं मिलता है तो आप इसका जो अल्टरनेटिव ब्रांड है, जैसे कि आप Disnyzime, Unienzyme, फिर जाइम सिरप, ये सब नाम से भी ये मेडिसिन को ले सकते हैं। सबका काम करने का तरीका सेम है और सब में सेम मॉलिक्यूल है। तो दोस्तों हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो पे कमेंट कीजिएगा। तो दोस्तों हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।